श्री गनेशाय नमाहा नमशकार दोस्तों दोस्तों ये राशी फल चंद्रा राशी पर आधारित है चंद्रमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिती ही लेकर आती है इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जिवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के प्रेणाम ला रहे है दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में आठवे स्थान में रहेंगे इस जगे पर च प्रचंद्रमा के अश्टम भाव में होने से इस दिन आपका मन परेशान रह सकता है चिंतित रह सकता है आप किसी पुरानी उल्जन में उल्जे नजर आओगे इस समय में किसी अपने की याद भी आपको सता सकती है इस समय में आप इमोशनली काफी विक्र होगे जी हाँ इ इस समय में आप अकारण ही दुखी हो सकते हो और आपके आसपास के लोगों को आप अपने स्वभाव वककटू बोली की वज़े से दुखी कर सकते हो इसलिए आज आप शान्त रहे और अपने कामों में व्यस्त रहे पैसों का लेंदेन करना इस दिन ठीक नहीं रहेगा ले इससे डिल साइन हो सकती है जिसके बारे में आपने बिल्कुल भी नहीं सोचा था और वो काम जिसे लेकर आप confident है उसमें असफलता भी आपको दिख सकती है इस वज़े से surprise इस समय में मिल सकता है वो surprise अच्छा भी हो सकता है और वो surprise आपको दुखी भी कर सकता है इसलिए य आपके शत्रू आप पर हावी हो सकते है तो आपको सावधानी बरतनी काफी जरूरी रहेगी इस समय में यात्राय भी संबल कर करनी होगी चोट लगने की योग भी बन रहे है इस समय में सेहत से सम्मंदित परेशाने भी घेर सकती है सिर में दर्द रह सकता है पचन शक्ती क और अपने खाने पिने का ध्यान इस दिन आप के लिए रखना बेहत जरुरी है इस दिन के लिए अगर कोई प्लान बनाये है तो उसमें असफलता मिल सकती है तो थोड़ा साउधान रहे उपाई ज़रूर करे ताकि दिन आप के लिए बहतर बन सके यह जानकारी आपको सतर करन आज अगर आप चंदन या केसर का तिलक अपने माथे पर लगाते हो तो आप शान्त रहोगे आपका मन शान्त रहेगा सिर्दर भी नहीं होगा दिन काफी अच्छा जाने की संभावना रहेगी तो आज चंदन का टिका अपने माथे पर ज़रूर लगाए अगर परसनल को इस दिन नजर अंदाज करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा इस दिन आप कोई बड़ा एहम फैसला ना ले थोड़ा रूख जाये तो ज्यादा अच्छा रहेगा इस समय में आपको विदेश से धन कमाने का अच्छा मोका मिल सकता है विदेश सेटलमेंट के भी योग अ आवाहन करें और उनसे प्रार्थना करें के आपका इस दिन काफी अच्छा रहे मोज मस्ती भरा रहे दोस्तो साथ ही इस दिन मंदिर जरूर जाए और भगवान से प्रार्थना करें और साथ ही एक रुपे का सिक्का मंदिर के मुख्य गुलक में डालना ना भूले इन उप की ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशीफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशीफल को एक मारगदरशन की तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा